हलो डीर दोस्तों आज बनाना चाह रहे हूँ की रेसीपी बताऊंगी आजमने आपको तूह लिए मैंने द्रैफर पुट ले लिए हैं तोड़ी से ड्री ली ले लिए हैं ईसमें मैंने पंपिनSon मखाने ले लिए हैं यहां पे थोड़े से मिक्स ड्राइफ रूट्स हैं पर बादाम किश्मिष काजू यह ले लिए हैं बाकी जो भी लगे का मैं आपको इंग्रीडियंट्स वो बताती जाओंगी तो चड़िए बनाना स्टार्ट करते हैं पंजीरी सबसे पहले पैन ले लेंगे इसमें डालेंगे देसी गी यहां पर मैंने आदा कप गी ले लिया है सबसे पहले हम गोन को प्राय कर लेते हैं पहले गी को गरम कर लेंगे उसके पाद गैस का प्लेम लो कर लेंगे अब इसमें डालेंगे गोन गोन को लो प्लेम पर ही प्राय कर करना है कि गौंद को आगे पीछे करके सिता करेंगे तब अच्छे से प्राई करना है अब जो कृष्पी हो जाए कि गोंद हमारा प्राअचिक है अब रूद को रोग जाना चाहिए अब बदा और काजू को रोच को देने तो पाजू बदा हमारे डायरोस्ट हो चुके हैं इनको भी हम निकाल लेगे एक बड़ी प्लेट ले ले लिजिए जिसमें आप ये ड्राइफट को फ्राय करते निकालते जाएंगे अब मखानों को फ्राय कर लेंगे मखाने भी हमारे लोग को चुके हैं इने भी निकाल लेते हैं ये सेम प्लेट में निकाल रुए हुए अब नार्यल को पी हम ड्राये रूस्ट लीडे नार्यल मैंने आपको दिखाया नहीं था बूल अब इसमें सी तदून लेंगे, इसके साथ ही कस-कस, इसको भी ड्राया रोस कर लेंगे, पंजीरी हमारे सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद रहती है, तो अगर आप रेक खास नहीं करते हैं, तो आप एक पंजीरी का दो चमची खा लीजे, उसके बाद दूद पी लीजे, या फिर आपके घर में बड़े बुजुर्ग रहंएं, आप दे सकते हैं पंजीरी, या तो कोई आपके घर में इसको नया-nया कुछ पेभी हुआ है, उस मदर को दे सकते हैं, आप न्यू मदर को दे सकते हैं पंजीरी, तो काफी healthy होती है ये, तो सीट्स भी हमारे हो चुक किश मिश भी हो चुक है है तो ड्राइप्रूर हमारे अलमुर सब फ्राय हो चुके हैं जो भी बुझे ढालना था वह हैं हो ए साब प्राय कर ली है अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ आधा कफ की करीब सूजी और आधा करीब ले रही हूँ आटा गेउं का आटा है नॉर्मल अब इन दोनों को हमको करना है भूनना है अच्छे से ब्राउन होने तब इसमें आप चाहें तो ड्राइफूट की भी पंजीरी बना सकते हैं पर थोड़े और हेल्दी हो जाती है यह तो अब आटे को अमको लो फ्लेम पर अच्छे से बूनना है जो पूरी गुट्लिया है खतम करकर बूनना है तो इसे बूनते हुए दस मिनिट हो चुके हैं मैं इसे कंटीन्यू लो फ्लेम पर चला रही हूँ यह देखिए हलका सा इसक तो आटा और सूजी हमारे भून चुके हैं इच्छे से यह देखिए काफी ब्राव होगी है गैस मैंने बंद कर दिया है लेकिन फिर भी मैं इसे चला रहे हूँ क्योंकि पैन काफी गरम है और यह थोड़ी तरी ने चलाते रहेंगे और फिर से ठंडा करने के लिए रख द काफी हमेने चलिए ड्राव फूर्स को जो ने बना के रखे हैं इन पीस लेते हैं यह जो हमारे ड्राव फूर्स निकाल तो आकथी निकाल के ब्रग अबर देंगे तो कि वह हम पंजीरी में उपर से डालेंगे तो छाने में अच्छे लगते हैं तो यह पे एक थोड़ी से क गॉंद आयंकों, नाता हमने अप्रिशद पाम करें सैंप्रिकमा का सब्सक्रिकत दया ऑया दो फेल जब सेट दो पड़िस के डाल रही हूं ध्यौ्त फ़ी ने डाल रहे हूं देख नो आदेटकों पीशेद पीशरा हमें तो शुक्त में यह समयन HERE आपको एकदम पाउडर करना है तो पाउडर भी कर सकते हैं तो मैंने इसे इस तरह से ही पीसा है मैं आपको इसे पैन में निकाल कर दिखाती हूं यह देखिए अब हम पीस लेते हैं अब आप मिस्री को पीस लेते हैं तो यहां पर मैंने एक चोथाई कप मिस्री ली है ज्यादा मिस्री नहीं ली है मिस्री काफी मीठी होती है तो अगर आपको ज्यादा डालनी है तो आप ज्यादा भी डाल सकते हैं तो यह हमने मिस्री को भी पीस लिया है तो आईए अब इसम इससे इसकी शेल्फ लाइक कफी बढ़ जाती है अब पहले हम मिक्स करते हैं बंजीरी में आठा क्या कि थोड़ा सा ये जब ठंडा होगा तो अपने आप थोड़ा सा अलग खिला-खिला हो जाएगा अभी आपको इस तरह से मिक्स लग रहा है तो इतने आठा मिक्स कर दिया ह हमने इसके साथ किश्मिश मिक्स कर दी किश्मिश को भी मैंने पीसा नहीं था और यह जो हमने बचा के रखे थे यह भी इसमें मिक्स कर देंगे यह सीड्स भी मिक्स कर देंगे जो खसकस और सीड्स रखे थे हमने और अब इसे अच्छ से मिक्स करें अब इसमें डालेंगे इसे फशह के ईलाजी का पाउडर यह यह मेने पहले नहीं मिलाया था अभी मिला रहे हूं इसके अलावा आप इसमे इसमें सोट भी मिलाना चाहे तो मिला सकते हैं अब मिला देंगे यह मिश्री चयूंकि मैंने यह ठुड़ा अब मिश्री को भी इस तरह से मिख कर लेंगे तो बस परेंट्स पंजीरी हमारी तयार है बनके एकडम बढ़िया देखिए कितनी बढ़िया लग रही है मैं आपको बताना सकती हूं इसे मैं टेस्ट करके देखती हूं अब खाने में तो प्रेंट्स इतनी टेस्टी है कि मैं आपको बता नहीं सकती हूं तो इस तरह से बनाईए पंजीरी की रेसिपी और प्रेंट्स रेसिपी पसंद आये तो प्लीज उसे लाइक करिए शेयर करिए प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स ने बताईए रेसिपी कैसी ल